Hello dear students, welcome to the official YouTube channel of Home Academy. आज की वीडियो में हम करंट अफेयर स्पेशली जो है जेके ACCOUNT ASSISTANT के एग्जामिनेशन के लिए शुरू कर रहे हैं with special reference to Jammu and Kashmir. कहने का यह मतलब हम Jammu and Kashmir के जो है करंट अफेयर जो है इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आगे जो है इसके और पार्ट आएंगे, उनमें भी जो है हम Jammu and Kashmir के रिलेटेड करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो पहले जान लेते हैं Jammu and Kashmir union territory capital जो है वो श्रीनगर है। मई टू अक्टूबर जो है समर कैपिटल रहती है श्रीनगर, और Jammu जो है वो विंटर कैपिटल रहती है किस मंथ से लेकर नवंबर टू अप्रैल। लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है Jammu and Kashmir के? गिरीश चंद्र मुर्मू जो है लेफ्टर है Jammu and Kashmir के। तो अब इन्हीं ने इन्होंने जो है कुछ स्कीम जो है वो लॉन्च की है रिसेंटली इस मार्च के महीने में, अप्रैल के मंथ में, उन्हें हम जो है वो डिस्कस करेंगे। पहली स्कीम जो है lieutenant governor Girish Chandra Murmu launch student health card scheme for school children in Jammu and Kashmir. तो पहली जो स्कीम है स्टूडेंट्स जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं उनके लिए हेल्थ कार्ड की स्कीम लेके आए हैं। और ये स्कीम जो है वो कब लॉन्च की गई है? ये स्कीम जो है फिफ्थ मार्च 2020 को जो है वो डेट याद रख लेना, 5 मार्च 2020 को जो है लॉन्च की गई है। किसने की है? लेफ्टिनेंट गवर्नर गिरीश चंद्र मुर्मू ने लॉन्च की है। और स्कीम का नाम क्या है? Student health card scheme. तो जो भी गवर्नमेंट स्कूल में जो बच्चे जो है वो जा रहे हैं, जैसे कि एक पहले मिड डे मील की स्कीम लेके आए थे कि माल न्यूट्रिशन जो बच्चों में था वो कमी जो है वो दूर की जाए। अब यहाँ पर जो है हेल्थ के रिलेटेड हेल्थ कार्ड स्कीम लेके आए हैं बच्चों के लिए to improve the health and overall wellbeing of the children. तो तकरीबन 12 लाख बच्चे जो है गवर्नमेंट स्कूल में जे एंड के में जाते हैं। इस स्कीम का एम यही है to ensure the good health of every school going child and to create awareness among the parents about the benefit of this scheme. तो इस स्कीम के तहत <clears throat> under this scheme to ensure the good health, good health को इंश्योर करेंगे बच्चों की, रेगुलर हेल्थ के जो है वो चेकअप करेंगे स्कूल गोइंग चिल्ड्रन के। और यहाँ पर जो है जो कार्ड जो दे रहे हैं, हेल्थ कार्ड जो दे रहे हैं, इसमें जो है एक रिकॉर्ड रहेगा बच्चों की इम्यूनाइजेशन की गई है, बाई एनुअली एग्जामिनेशन होगा बच्चे का, चाहे तो ये कुछ जो है वो इसके रिलेटेड है। ये बस आपके लिए जो है इतना ही याद रखना है। स्कीम जो है वो हेल्थ कार्ड की स्कीम है, कब लॉन्च की गई, किसने लॉन्च की गई, इसका एम क्या था। Next point is Election Commission of India appoints Hridesh Kumar as the new Chief Electoral Officer of Jammu and Kashmir. Election Commission of India ने हृदयेश कुमार को अपॉइंट किया है new Chief Electoral Officer of Jammu and Kashmir. कब अपॉइंट किया गया है? 16 मार्च 2020 को। इनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। हृदयेश कुमार जो है 1999 बैच आईएएस ऑफिसर है। इनसे, इनसे पहले जो यहाँ पर थे वो थे शैलेंद्र कुमार, जो कि पहले जो है चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर थे Jammu and Kashmir के, और अब जो होंगे वो कौन होंगे? हृदयेश कुमार। तो इनका नाम जो है वो भी आपको याद रहना चाहिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में करंट अफेयर में पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट पॉइंट है बजट से related. Nirmala Sitharaman presented the highest budget for Jammu and Kashmir one lakh fourteen hundred twenty eight crore for the year twenty twenty one. ये बजट कब पेश किया गया? सतारह मार्च 2020 को जो है वो पेश किया गया। तो on March 70 2020 the centre has proposed one lakh fourteen twenty eight crore budget, the highest ever budget anticipation for the Union Territory of Jammu and Kashmir for the 2021 fiscal. तो this budget was laid by the Minister of the State for Finance Anurag Singh Thakur and presented by the Union Finance Minister Nirmala Sitharaman. तो यहाँ पर दो तीन पॉइंट्स जो है वो याद रख लेना कि किसने जो है बजट जो है वो जो है वो पेश किया है, प्रेजेंट किसने किया है, union finance minister Nirmala Sitharaman ने जो है पेश किया है। तो इसमें जो है की एलोकेशन की हम बात कर देते हैं। तो पहला जो की एलोकेशन है टूरिज़्म की बात करते हैं। It has been proposed at rupees seven hundred six crore which include three new religious circuits for the pilgrimage tourism. तो तीन नए सर्किट बनेंगे टूरिज़्म के, के लिए जो है 706 करोड़ जो है वो एलोकेट किए गए हैं। पहला जो सर्किट बनेगा शिव खोरी उत्तर बनी पुरमंडल माता सुखराला देवी जी। सेकंड बनेगा शंकराचार्य माता खीर भवानी मार्टंड मटन में है। नेक्स्ट जो बनेगा मखदूम साहिब खानकाए मौला वातला बाबा ऋषि एंड पक अशमुकाम। तो this will be the first government backed Sufi pilgrimage in Jammu and Kashmir. तो इस बात को भी याद रखना है, this will be the first government backed Sufi pilgrimage in Jammu and Kashmir. Next is preservation of the cultural site. Jammu and Kashmir में जो भी कल्चरल साइट है उनको प्रिजर्व करने के लिए rupees hundred crore has been has been earmarked for the preservation of the cultural site in Jammu and Kashmir for the year 2021। Industrial infrastructure की बात करते हैं। An allocation of rupees 494 crore has been made for the year 2021 to improve the industrial infrastructure. तो इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए जो है 495 करोड़ जो है वो दिया गया है बजट में 2020-21 के लिए। Next is school and higher education sector में the government has made an allocation of rupees two thousand, two thousand three hundred ninety two crore which is rupees one thousand, one thousand crore more than the previous year budget allocation. अगर हम पिछले साल की बात करेंगे तो 1392 था, इस बार जो है 2392 है। तो यहाँ पर जो है याद रख लेना स्कूल और हायर एजुकेशन के लिए जो है वो कितना जो है एलोकेट किया गया है। नेक्स्ट इज़, इसके बाद जो है हम हेल्थ की बात करेंगे। हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन में an allocation of rupees one two six eight one thousand two hundred sixty eight crore has been made for the health and medical education. Next is the most important आपके लिए सारों के लिए, ठीक है, वेकेंट पोस्ट को फिल करने के लिए कितना जो है एलोकेट किया गया है।
Filling up of the vacant post. For filling up of the 50,000 vacant post जैसे कि प्रॉमिस किया गया है, there is an allocation of 2000 crore for the 2021 year. Next is Jammu and Kashmir announces rupees 5 lakh free health insurance under the Ayushman Bharat scheme. तो Jammu and Kashmir जो एडमिनिस्ट्रेशन है इन्होंने 18 मार्च 2020 को अनाउंस किया गया किया था कि फ्री हेल्थ इंश्योरेंस जो कि अंडर द आयुष्मान भारत जो है Jammu and Kashmir के रेजिडेंट्स को भी जो है मिलेगा। तो on March 18, 2020 Jammu and Kashmir Union Territory Administration has sanctioned the J and K health scheme to provide free of cost of universal health coverage of rupees 5 lakh as health insurance to all the resident of Jammu and Kashmir in convergence with Ayushman Bharat. ठीक है, तो याद रख लेना Ayushman Bharat P M J A Y मतलब प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। The decision was taken by the Administrative Council under the chairmanship of Jammu and Kashmir Lieutenant Governor Girish Chandra Murmu. Next is Jammu and Kashmir government set up social and educational B C commission. कब की गई थी सेटअप? 19 मार्च 2020 को the Jammu and Kashmir government set up commission named J and K socially and educationally backward commission classes commission will be headed by the justice retired जज जे डी शर्मा। तो यहाँ यहाँ पर नाम भी जो है वो याद रख लेना। To examine the social and educational backwardness of various backward classes like Dalits in the union territory of the Jammu and Kashmir. तो क्या का कमीशन का जो है नाम है जे एंड के लिए J and K socially and educationally backward classes commission. कौन इनके जो है हेड है? G D Sharma. Next is Jammu and Kashmir handicraft handloom development department to be merged. इन दो डिपार्टमेंट्स को जो है मर्ज कर दिया गया है, Jammu and Kashmir हैंडीक्राफ्ट को एंड हैंडलूम डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, इन दोनों को मर्ज कर दिया गया है। कब किया है? 19 मार्च 2020 को। किसने किया है? The administrative council of Jammu and Kashmir approved the merger of Jammu and Kashmir Handicraft Corporation and J and K Handloom Development Corporation into J and K Handloom and Handicraft Marketing Corporation. जो अब नया नाम रख दिया गया है वो क्या है? J and K Handloom and Handicraft Marketing Corporation, जिसको हम शॉर्ट में लिखेंगे J K H H M C, मतलब Jammu and Kashmir hand handloom and handicraft marketing corporation. As per government, this merger will increase the efficiency, accountability and transparency of the corporation and also increases the resource and manpower and brings synergy in the activities of these two sector. अब ये जो नए डिपार्टमेंट बने हैं, newly form department of handicraft and handloom, इनके जो है दो डायरेक्टोरेट डिवीजन होंगे, एक Jammu में एक कश्मीर में, और इसके अलावा एट रीजनल जो है डिप्टी डायरेक्टोरेट्स होंगे at Anantnag, Budgam, Baramulla and Bandipora in Kashmir division. और Jammu डिवीज़न की बात करेंगे कठुआ, उधमपुर, राजौरी और डोडा में जो होगा।
तो दोस्तों ये थे कुछ current affair Jammu and Kashmir से रिलेटेड, कुछ मार्च के मंथ के जो है वो कवर करने की कोशिश की थी। अगर ये जो करंट अफेयर आप हमारी website पे भी पढ़ सकते हो, W W W dot home academy blog dot blogspot dot com. Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो जो है अच्छी लगी होगी, अगर आपको लगता है कि ये यूज़फुल है तो अपने दोस्तों के साथ जो है वो ज़रूर शेयर कीजिए। हमें फेसबुक पेज पे, instragram पे जो है फॉलो करना ना भूलिए। Thanks for watching.